आपके बॉइफ्रेंट ने आपको कहा कि वो आपसे पांच बजे मिलेंगे लेकिन वो अभी तक पहुंचे नहीं आप बहुत ज्यादा गुस्से में है राइट और उनको कहना चाहते हैं कि कहा हो तुम मैं पिछले एक घंटे से तुम्हारा इंतिजार कर रही हूँ हिंदी में तो ये कहना बहुत ही ज्यादा आसान है I'm sure लेकिन इंग्लिश में ये कहने के लिए words समझ में नहीं आ रहे हैं क्या आपके साथ भी ऐसा ही कुछ हो रहा है? अगर ऐसा है तो आपने सही वीडियो सिलेक किया है हाई फ्रेंड्स मैं हूँ आपकी दोस्ट सोन्या और आज के इस लेसन में हम सीखेंगे इंग्लिश में आप कैसे हाव बीन वेटिंग, हाव बीन वरकिंग या हाव बीन लुकिंग इस तरह के सेंटेंसे बना सकते हैं और कैसे आप इनी सेंटेंसे को पॉजिटिव और नेगिटिव दोनों ही फॉर्म्स में यूज कर सकते हैं तो चलिए आज का लेसन शुरू करते हैं सबसे पहली बात आप ये सेंटेंसे यूज कर सकते हैं अगर आपको कहना है कि कोई चीज काफी समय से चल रही है और अब भी जारी है मतलब अब भी चल रही है जैसे वो बॉइफ्रेंड वाला एक्जाम्पल ले लेते हैं मैं तुम्हारे लिए पिछले दो घंटों से इंतजार कर रही हूँ ऐसा वो कहना चाह रही थी तो इंग्लिश में कहेंगे मतलब ये क्रिया दो घंटों से चल रही है और अब भी जारी है और एक एक्जाम्पल लेते हैं मैं साथ बजे से पढ़ाई कर रहा हूँ आई हाव बीन स्टड़ेंग सिंस 7 a.m यहां हम कह रहे हैं कि साथ बजे से पढ़ाई शुरू हुई और अब भी चल रही है तो आपको कुछ बाते ध्यान में रखनी होंगी अब सबसे पहली बात इन सेंटेंस में आप वर्ब प्लस आएंजी यूस करेंगे क्योंकि यहां क्रिया चल रही है मतलब जो क्रिया या वर्ब है वो कंटिन्यूस है दूसरी बात आप आई, यू, वी और दे के साथ यूस करेंगे हाव बीन और ही, शी, इट या किसी के नाम के साथ यूस करेंगे हाज बीन टेक्निकली इंग्लिश ग्रामर में इस थरा के प्रयोग को हम Present Perfect Continuous Tense कहते हैं लेकिन हम इस लेसन और इस वीडियो के द्वारा आपके लिए ये Tense सरल एकदम सिंपल बनाएंगे Alright, so let's get started मैं यहाँ पिछले एक साल से काम कर रही हूं I have been working here for the last one year मैं अपना समय बर्बाद कर रही हूं I have been wasting my time Wasting is waste plus ing हम सुबह से शॉपिंग कर रहे हैं We have been shopping since morning हम यह TV शो जुलाई से देखते आ रहे हैं We have been watching this TV show since July तुम मुझे पिछले हफते से नजर अंदास कर रहे हो You have been ignoring me since last week Ignore मतलब नजर अंदास करना So ignore plus ing becomes ignoring तुम पिछले दो सालो से यात्रा कर रहे हो You have been traveling for the last two years वो मुझे दो महीनो से परेशान कर रहे हैं They have been troubling me for two months now Trouble का मतलब यहां पे हैं परिशान करना वो तुम्हे सुबह से कर रहे है They have been calling you since morning वो जैन्वरी से अपनी एक्जाम्स की तैयारिया कर रहे है She has been preparing for her exams since January वो मंडे से तुम्हारा पेचा कर रहा है He has been following you since Monday Following का मतलब यहां पे है किसी का पीछा करना वो काफी समय से रो रही है She has been crying for a long time वो पिछली राज से प्रैक्टिस कर रहे है They have been practicing since last night Heena, पिछले पान सालों से पार्टिया आयोजित कर रही है Heena has been organizing parties for the last five years Priya, पिछले चार हफ्टों से वोक आउट कर रही है Priya has been working out for the last four weeks Working out का मतलब है जिम में exercise याने की कसरत करना Yeh पिछले साथ घंटों से सो रहा है It has been sleeping for the last seven hours Yehaan मैंने it example के तौर पे cat या फिर एक billy के लिए यूस किया है Yeh कैसे अजीब आवाजे कर रहा है It has been making funny sounds since yesterday Yehaan it use किया गया है किसी machine के लिए In सारी sentences में अगर आपने notice किया है हमने since या for the last in words का उपयोग किया है Yeh बात आप ध्यान से note करे Since use करना जब आप exactly कब से कुछ हो रहा है यह बता रहे है जैसे exact din, time, saal, date, etc. और for use करना है जब आप समय बता रहे हैं कितना समय जैसे दो साल, चार हफते, दस दिन वगेरा दो examples देख लेते हैं यह समझने के लिए Maan लीजे अब दुपहर के एक बच चुके है मैं ग्यारा बजे से खाना बना रही हूँ I have been cooking since 11am यहां मैंने बताया exactly कितने बजे से तो मैंने use किया since मैं पिछले दो घंटो से खाना बना रही हूँ I have been cooking for the last two hours यहां मैंने बताया कितना समय लग रहा है इसलिए यहां मैंने for इस word का उपयोग किया है Alright Okay I hope यह बाते आपको याद रहेंगी चलिए आप कुछ negative sentences बनाते हैं पहले I, you, we और दे के साथ मैं ठीक ठाख खाना नहीं खा रही हूँ I have not been eating food properly Properly का मतलब है सही तरीके से मैं मार्च से school नहीं जा रही हूँ I have not been going to school since March यहाँ आप have और been के बीच में लगा रहे हैं not correct तब यह sentences negative बनते हैं ना के positive आप ऐसे भी कह सकते हैं अगर चाहे तो I haven't been eating food properly या फिर I haven't been going to school since March haven't is equal to have plus not यह short forms है यानि की contractions है आपको जो simple लगे आप वहीं use करे लेकिन एक बात है जो fluently English में बात करते हैं वो ज्यादा तर short forms या फिर contractions नहीं use करते हैं तो आगे बढ़ते हैं देखते हैं कुछ negative sentences के examples तुम अच्छे से नहीं खेल पा रहे हो You have not been playing well तुम अपना काम नहीं करते आ रहे हो You have not been doing your work वो किसी भी बारे में शिकायत नहीं करते आ रहे है They have not been complaining about anything Next sentences देखते हैं He, she, it या किसी के नाम के साथ वो उनसे बात नहीं कर रहे हैं He has not been talking to them वो अपनी परिक्षा के लिए पढ़ाई नहीं कर रहा है He has not been studying for his exams Saira मुझ से चाटिंग नहीं कर रही है Saira has not been chatting with me Ye, पिछले एक साल से काम नहीं कर रहा है It has not been working for the last one year जब से मैने ये लैपटॉप खरीदा है ये तब से ही काम नहीं कर रहा My laptop has not been working since I bought it So friends, आप इस तरीके से English में negative sentences बना सकते हैं जैसे आपने positive बनाए अगर आपको have been or has been use करना है अपने sentences में उन चीजों के बारे में बात करने के लिए जो past में शुरू होके अभी तक जारी है I hope आपको ये सारे sentences समझ में आये होंगे इस lesson में हमने काफी सारी बाते सीखी, correct? अगर आपको कुछ भी समझ में ना आया हो तो आप definitely video को pause कर सकते हैं और दुबारा से video को देख कर वो भी ध्यान से आप उस बात को समझ सकते हैं Well friends, आज के लिए बस इतना ही आप अपनी practice जारी रखे और अपना confidence भी बरकरार रखे और हां हमारे चैनल को subscribe करना बिलकुल मत भूलेगा ताकि आप ऐसे ही बहुत सारे lessons देख सके और बहुत सारी English आप सीख पाए हमारी अगली मुलाकात तक, this is me Sonia saying take care and bye-bye